जय शनिदेव। मकर राशि के दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आपका दैनिक राशिफल लेकर हाजिर हैं। बात करेंगे सोमवार 2 दिसंबर का दिन आपके लिए कैसा जाएगा। तो आइए राशिफल से पहले आज के पंचांग के बारे में जानते हैं। आज सोमवार 2 दिसंबर 2024, मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय छह बज के संतावन मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त पाँच बज के चौबीस मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा वृश्चिक राशि में रहेंगे शाम तीन बज के पैंतालीस मिनट तक, उसके बाद धनु राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बात करते हैं मुहूर्तों की, तो ब्रह्म मुहूर्त रहेगा पाँच बज के नौ मिनट से सुबह छः बज के तीन मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के पचास मिनट से बारह बज के बत्तीस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा एक बज के पचपन मिनट से दो बज के सैंतीस मिनट तक। आज के दिन इसके अलावा कोई भी शुभ मुहूर्त नहीं बन रहा है। आज का राहु काल का समय रहेगा आठ बज के सोलह मिनट सुबह से नौ बज के चौंतीस मिनट सुबह तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत नहीं की जाती है। अब आइए बात कर लेते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो मकर राशि के दोस्तों, आज के दिन आपको आर्थिक परेशानियों का थोड़ा बहुत सामना करना पड़ सकता है। हो सकता है कि आप ज़रूरत से ज़्यादा धन खर्च कर दें या आपका पैसा कहीं खो जाए। ऐसे मामलों में आज आपको थोड़ी सावधानी रखनी होगी। आपको नुकसान भी होने की संभावना बन रही है। साथ ही आज का दिन आपके लिए कुछ मामलों में अनुकूल भी साबित होगा। आपको आर्थिक लाभ मिलेगा। इस राशि के जो लोग इलेक्ट्रॉनिक्स का व्यवसाय या बिजनेस करते हैं उन्हें आज अधिक लाभ देखने को मिलेगा। दाम्पत्य जीवन में सुखों की प्राप्ति होगी। साथ ही संतान का भी आज हर प्रकार से आपको सहयोग प्राप्त होगा। घर में कोई रिश्तेदार आ सकता है जिससे आपको बहुत बेहतर लगेगा। मकर राशि के दोस्तों, आज अतिरिक्त आय के लिए आपको और भी कुछ काम करने की संभावना दिखाई दे रही है जिससे आप और भी ज़्यादा धन कमा सकें। साथ ही आज किसी बेहद खूबसूरत और प्यारे व्यक्ति से मुलाकात होने की प्रबल संभावना है। काम के मोर्चे पर चीज़ें बहुत आसान होती हुई नजर आएंगी। आज आर्थिक स्तर पर बदलाव सकारात्मक देखने को मिलेगा। गरीबों को सफ़ेद वस्त्र दान करना आज समृद्धि का कारक रहेगा। अतीत की गलतियों से सबक लिया जा सकता है। सिंगल लोग किसी को प्रपोज करने की सोच रहे हैं तो अभी कुछ दिनों के लिए रुक जाएं। मातृ पक्ष से कोई शुभ समाचार सुनने को मिलेगा। साथ ही आज के दिन भगवान की कृपा से घर में उल्लास का माहौल देखने को मिलेगा। मकर राशि के दोस्तों, मकर राशि के लोग आज अपने स्वास्थ्य को लेकर थोड़े चिंतित रह सकते हैं। आज का दिन आपके घर में खुशियों का माहौल रहेगा और व्यापार में आपका कार्यक्रम भी आयोजित होगा। आज आप अपने खाली समय का भरपूर आनंद उठा पाएंगे। जो लोग आपके पास धन उधार मांगने के लिए आते हैं, आज उन्हें उन्हें अनदेखा करना आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। आज किसी भी प्रकार से किसी को भी धन धन ना दें, नहीं तो वापस मिलने में आपको कठिनाई होगी। दिन को खास बनाने के लिए शाम के समय परिवार के साथ किसी अच्छी जगह खाने के लिए जाएं। आज अपने प्रियतम से दूर रहना आपके लिए थोड़ा सा कठिन महसूस होगा।
आज का दिन आपके लिए मिला जुला रहेगा। काम का बोझ कुछ ज़्यादा हो सकता है। ऑफिस में अधिकारियों से भी किसी प्रकार की बातचीत या अनबन होने की संभावना है। गुस्से पर काबू रखना आपके लिए काफ़ी फायदेमंद रहेगा। आपको किसी पारिवारिक कार्य से घर से बाहर भी जाना पड़ सकता है और इसलिए आज आपका पूरा दिन व्यस्तताओं से भरा रह सकता है। मकर राशि के दोस्तों, आज मकर राशि के जो लोग पत्रकारिता और फिल्म क्षेत्र से जुड़े हुए हैं या टेलीविजन क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, आज उन्हें सफलता मिलने की संभावना बहुत ज़्यादा है। प्रेम में मधुरता बनी रहेगी। कई वर्षों से अटका हुआ काम आज तेजी से पूरा होता हुआ नजर आएगा। समाज में तेजी से प्रगति कर आप अपनी एक अलग पहचान बनाने में सफल रहेंगे। साथ ही आज का दिन आपके लिए सकारात्मक रहेगा। आय के नए स्रोत प्राप्त होंगे। ऑफिस का काम आज आपका बाकी दिनों से बेहतर नजर आएगा। इस राशि के जो लोग पत्रकारिता के क्षेत्र से जुड़े हैं उन्हें आज उनके काम की तारीफ मिल सकती है। आज आपकी मुलाकात किसी खास व्यक्ति से हो सकती है। समाज में मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। व्यापार में भी आज आपको सफलता मिलने की संभावना है। आज आपका रुका हुआ धन भी वापस आने की संभावना है। जिन लोगों को आपने पैसे उधार दिए हैं उनसे बात करें और उनसे पैसे वापस मांगें। अपने लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करें और इस बारे में चिंता ना करें कि हर कोई आपके बारे में क्या कहने की कोशिश कर रहा है। अनुमान नुकसानदेह साबित हो सकता है, इसलिए आज किसी भी तरह का निवेश करते समय बहुत ही सावधान रहें। आज का दिन आपके लिए कुछ मामलों में बेहतर रहेगा। विदेश में रहने वाले किसी रिश्तेदार से उपहार मिल सकता है जिससे आपको काफ़ी खुशी होगी। साथ ही अगर आप विदेश जाने के बारे में विचार बना रहे हैं तो आपका यह सपना आज पूरा हो सकता है। तो मकर राशि के दोस्तों, यह था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय शनिदेव।